Welcome to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है In Memoriam A H H by Alfred Lord Tennyson. इस पे जो है वो ऑलरेडी हम लेक्चर बना चुके हैं जिसके अंदर हमने प्रोलॉग को एंड इस पोएम के फर्स्ट सेक्शन को जो है वो डिटेल से डिस्कस किया था। उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लेक्चर में जो है वो हम सेक्शन नंबर 54 को जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने राइटर को डिस्कस कर लेते हैं एंड इंट्रोडक्शन को जो है वो हम दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। Alfred Lord Tennyson की बर्थ हुई थी 6 अगस्त 1809 में एंड एंड इनकी डेथ हुई थी 6 अक्टूबर 1892 में। इंग्लिश पोइट थे एंड पोइट लॉरिएट थे क्वीन विक्टोरिया के रेन में। एंड 1829 में इनको जो है वो चांसलर्स गोल्ड मेडल मिला था कैम्ब्रिज की तरफ से, क्योंकि इनका जो फर्स्ट पीस था literature का वो आया था टिम्बक्टू, जो कि बहुत फेमस इनका वर्क था। नेक्स्ट आते हैं अपने वर्क के इंट्रोडक्शन की तरफ। poem Memoriam को हम डिस्कस कर रहे हैं जिसको जो है वो 1850 में जो है वो Alfred Lord Tennyson ने लिखा था एंड ये एक एलिजी है जो कि इन्होंने अपने Cambridge friend Arthur Henry Hallam के लिए लिखी थी। इनके फ्रेंड आर्थर हेनरी हैलम की जो डेथ है वो 22 इयर्स की एज में हो जाती है। एज जो है वो आप कंफर्म कर लीजिएगा अपने बुक के टेक्स्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि कहीं 23 इयर्स कहा जाता है एंड कहीं जो है वो 22 इयर्स जो है वो कहा जाता है। एंड इनकी डेथ होती है 1833 में। इनके ब्रेन में जो है वो ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से जो है वो इनकी डेथ हो जाती है। इनकी line by line explanation start करते हैं। स्क्रीन पर जो रेड लाइन शो होंगी वो poem का ओरिजिनल टेक्स्ट है एंड जो रेड लाइंस के नीचे ब्लैक लाइंस हैं वो इसकी explanation है ओरिजिनल टेक्स्ट की। एंड जो सेक्शन 54 है इस poem का बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो लाइंस को जो है वो स्टार्ट करते हैं। O yet we trust that somehow good, कि हमारे पास अभी भी जो है ना ये फेथ है, हमारा जो है वो इस बात पर अभी भी जो है ना वो बिलीफ है कि गुड will prevail, कि जो अच्छाई है, कि जो गुड थिंग्स हैं वो हमेशा जो है वो प्रीवेल करती हैं, कि जो बैड चीज़ें हैं वो टेम्परेरी होती हैं, वो ख़त्म हो जाती हैं एंड जो गुड चीज़ें हैं वो जो है वो हमेशा रहती हैं, जिसमें हमारे वर्चूज़ आ जाते हैं, हमारी गुड डीड्स आ जाते हैं, या फिर जो पॉजिटिविटी के कितने भी एलिमेंट्स हैं वो सब जो है वो गुड थिंग्स में आ जाती हैं एंड वो हमेशा प्रिवेल करती हैं, वो हमेशा रहती हैं। Will be the final end of ill, and जो गुड होता है ना वो हमेशा किसी भी इल का जो है वो एंड होता है। मीन्स कि कोई भी इवल थिंग है, कोई भी इवल एलिमेंट्स हैं, कोई भी जो डेवल थिंग है, बुराई है, उस चीज़ का जो हमेशा एंड होता है वो अच्छाई में होता है। मीन्स कि बुरी चीज़ ख़त्म हो जाती है और जो अच्छाई है वो हमेशा रहती है और अच्छी चीज़ जो है वो हमेशा रहती है। तो यहाँ पे हमें जो है वो होप का एंड गुड थिंग्स का जो है ना वो मैसेज मिलने वाला है इस पार्ट से।
नेक्स्ट लाइन्स हैं to pangs of nature sins of will, कि जो नेचुरल सफरिंग है एंड जो ह्यूमन रॉन्ग डूइंग होती हैं, कि कुछ हमारी मिस्टेक्स होती हैं एंड कुछ नेचर की वजह से हमारे सामने जो है वो कुछ ट्रेजिडीज़ आती हैं या फिर हमें जो है वो कुछ सफ़र करना पड़ता है। हर चीज़ जो है वो रिडीम्ड हो जाती है, मीन्स के हर चीज़ जो है वो गुड में एट दी एंड जो है वो चेंज हो जाती है। Defects of doubt and taints of blood, कि जितने भी डाउट्स हैं, जितने भी फ्लॉज हैं, वो सब जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। That nothing walks with aimless feet, कि इस वर्ल्ड में जितनी भी चीज़ें हैं, हमारे आसपास जितनी भी चीज़ें हैं, कोई भी चीज़ जो है वो पर्पसलेस नहीं है। हर चीज़ जो है वो एक पर्पस के साथ बनाई गई है एंड हर चीज़ का जो है वो एक पर्पस है। हम जो है वो उस चीज़ को देख नहीं सकते, बट हर चीज़ का जो है ना वो कोई ना कोई वैल्यू होती है, कोई ना कोई इंपॉर्टेंस जो है वो होती ही है। That not one life shall be destroyed, कि कोई भी जो लाइफ है वो वेस्ट नहीं जाती है। यहाँ पे कोई भी जो लाइफ है जो एग्जिस्ट करती है इस दुनिया में, वो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, ये हो नहीं सकता कि हर चीज़ की एक वैल्यू है, हर चीज़ की इम्पोर्टेंस है, हर चीज़ को एक रीज़न से जो है वो पैदा किया गया है, हर चीज़ का जो है वो एक टाइम है, काम है जो कि नेचर ने उसको दिया है। और cast as rubbish to the void, और कोई भी लाइफ ऐसी नहीं है जिसको जो है वो हम मीनिंगलेस कह दें या फिर हम कह दें कि वो डिस्कार्टेड है, वो वेस्टफुल है और हम उसको वेस्ट कर दें। हर लाइफ की, हर ऑब्जेक्ट की जो है वो अपनी एक इम्पोर्टेंस है। When God hath made the pile complete, कि जब गॉड का प्लान फुलफिल हो जाता है, कि गॉड जो है वो हमें लेसन सिखा देते हैं हमारी रॉन्ग डूइंग्स के बाद, तो उसके बाद जो है वो हर चीज़ अच्छी हो जाती है और जो गुड चीज़ें हैं वो हैपन होना स्टार्ट हो जाती हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट लाइंस हैं that not a worm is cloven in vain, कि इवन जो स्मॉलेस्ट क्रिएचर है, हम देखते हैं कि जो आंट्स हो गई, इस टाइप के जितने भी इंसेक्ट्स इवन हम कह सकते हैं कि स्मॉलेस्ट क्रिएचर भी है वो भी पर्पजलेस नहीं है, उसका भी कोई ना कोई पर्पज़ है इस वर्ल्ड में। That not a moth with vain desire, और कोई भी जो स्मॉलेस्ट सी भी जो डिज़ायर हमारी होती है वो वेस्ट नहीं जाती है। और कोई भी जो डिज़ायर है अगर हम उसको बर्न करते भी तो हैं तो वो किसी रीज़न की वजह से वो बर्न करते हैं, उसके बदले में जो है वो हमें कोई और चीज़ मिल जाती है। तो मीन्स कि हर जो चीज़ है वो एक रीज़न की वजह से हो रही है, उसका कोई पर्पज़ है। But subserves another's gain, कि जो हमने अपने डिज़ायर प्रीवियस उसको बर्न किया था, हम उसको भूल गए थे, हमने कहा था कि उसको हमने छोड़ दिया था, उसके बदले में हमें जो है वो कोई नई चीज़ मिल जाती है, हमें उस डिज़ायर के बदले में कोई अच्छा बेनिफिट और मिल जाता है। Behold we know not anything, क्योंकि हम जो है वो बिगर पिक्चर को ट्रूली अंडरस्टैंड नहीं कर सकते हैं, हम जो है वो ट्रुथ तक नहीं पहुंच सकते हैं कि गॉड ने हमें क्यों इस वर्ल्ड में भेजा है, हमारा पर्पस क्या है। हमें जस्ट डेथ के लिए तो नहीं भेजा गया है ना, तो मीन्स कि हमें किसी काम के लिए भेजा गया है, हमें उस चीज़ को इम्पोर्टेंस देना होगी, हमें अपनी जो सफरिंग्स हैं उनसे भी फाइट करना है, हमें जो अपने डेथ वो थ्रेट्स हैं उनसे भी जो है वो फाइट करना है, हमारे अंदर जो फियर्स हैं हमें उनसे भी फाइट करना है, हमारे अंदर जो एक लूज़र होता है हमें उससे भी जो है वो फाइट करना है। तो उन सबसे फाइट करके जो है वो हमें हर चीज़ की जो इंपॉर्टेंस है वो कंसीडर करनी चाहिए, हर चीज़ के पॉजिटिव एंड नेगेटिव जो एस्पेक्ट्स हैं वो कंसीडर जो है वो करने चाहिए। I can but trust that good shall fall, कि मेरा जो ट्रस्ट है, स्पीकर कहता है कि मेरा जो बिलीफ है वो ये है कि गुड जो है वो अल्टीमेटली प्रिवेल करता है, अच्छाई जो है वो एट द एंड जो है वो ऊपर आके रहती है। At last far off at last to all, कि हमेशा जो एंड में है जो विक्ट्री होती है वो गुड की होती है और हर किसी को पता चल जाता है कि जो गुड है वो प्रीवेल करने वाला एलिमेंट है। And every winter change to spring, कि जो भी स्प्रिंग विंटर होता है, विंटर को जो है वो डेथ के सीजन से जो है वो रिलेट हमेशा किया जाता है। हमने बहुत सारी पोइम्स जो है वो रीड की हैं जिसके अंदर जो है वो विंटर को सीजन ऑफ डेथ जो कहा जाता है या फिर मंथ ऑफ डेथ भी जो है वो कहा जाता है। तो हमेशा जो विंटर है वो स्प्रिंग में चेंज होता है, मीन्स के डेथ के बाद जो है वो चीज़ें न्यू हैपनिंग्स की तरफ जाती हैं। डेथ के बाद जो है वो स्प्रिंग का सीज़न आता है जिसमें जो है वो हर तरफ फ्लावर्स होते हैं, हर तरफ जो है वो बर्ड्स होते हैं। तो हर जो डेथ है उसके बाद जो है वो रिन्यूअल भी है। So runs my dream but what am I, कि ये तो मेरी होप हो गई ना कि गुड चीज़ें जो हैं वो एट the end हो जाती हैं, बट मैं हूँ कौन, मेरी क्या आइडेंटिटी है, मुझे जो है वो बर्थ क्यों दी गई है, ये मेरा क्वेश्चन है यहाँ पे। An infant crying in the night, कि मैं एक इन्फेंट हूँ, मैं एक चाइल्ड हूँ जो कि हेल्पलेस हूँ और जो डार्क नाइट्स में जो है वो क्राई करता है। An infant crying for the light, मैं वो इन्फेंट हूँ जो कि अंडरस्टैंडिंग के लिए क्राई करता है, जो कि लाइट के लिए क्राई करता है कि मुझे जो है मेरा फ्यूचर नज़र आ जाए, मुझे जो है वो अपनी सफरिंग से जो है ना मुझे कुछ अच्छा मिल जाए, या फिर जो मेरी स्ट्रगल है उससे मुझे जो है ना वो कुछ अच्छा मिल जाए। And with no language but a cry, कि मेरे पास कोई वर्ड्स नहीं है मेरी फीलिंग्स को डिस्क्राइब करने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए, लेकिन जो है वो मैं डेस्परेटली क्राई करता हूँ और मेरी जो लैंग्वेज है वो टीयर्स हैं, मेरे पास वर्ड्स नहीं हैं। ये था पोएम का 54 सेक्शन। एंड ओवरऑल अगर हम इस पोएम की बात करें या फिर इस सेक्शन की बात करें तो इसमें टेनिसन जो है वो एक्सप्रेस करते हैं कि उनका जो फेथ है कि गुड जो है वो अल्टीमेटली उसको ट्रिम्फ मिलती है, उसको जो है वो विक्ट्री मिलती है, एंड इवल है एंड सफरिंग है, इसका जो है वो एंड होता है और ये ख़त्म हो जाती हैं।
और जो डार्कनेस है वो हमेशा जो है वो लाइट की तरफ जाती है कि अगर कहीं डार्कनेस है, अगर कहीं डार्क क्लाउड्स हैं, तो एक ना एक दिन जो है वो सनशाइन वहाँ पे आती है, वहाँ पे जो लाइट है वो आती है। तो हमें जो है वो जस्ट स्ट्रगल करते रहना होता है, हमें जो है वो हार्ड वर्क करना है और एट दी एंड जो है वो सब चीज़ें जो है वो ठीक हो जाती हैं। बट मैटर क्या करता है, हमारे डिसीजंस क्या हैं, हमारी इंटेंशन क्या है, हमारा फेथ क्या है, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। अगर हम अपने इंटेंशंस पर, फेथ पर वर्क करेंगे तो एट दी एंड जो गुड है वो प्रिवेल करेगा, और अगर हमारी इंटेंशंस बैड होंगी तो एट दी एंड जो है वो बैड चीज़ें ही हैपन होंगी हमारे। आई होप कि यहाँ तक जो है वो इस पोएम का 54 सेक्शन जो है वो आपको समझ आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.